Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम बात करेंगे इंडियन रेलवे सर्विसेज, जिसको हम डिटेल में अगर बोलें तो Indian Railway Traffic Services बोलते हैं। ऑल्दो जर्नल बोलने में इंडियन रेलवे सर्विसेज आ जाता है, लेकिन इसका पूरा नाम Indian Railway Traffic Services होता है। साथ ही देखेंगे कि क्या पे है, क्या पर्क्स हैं, आप किस जगह आपको रहने का मिलता है मौका एंड आपको किस किस तरह से सोसाइटी की सेवा करने का मौका मिलता है। साथ ही इसको कंपैरिजन करके देखेंगे हम आईएएस सर्विसेज से, क्योंकि आपको पता है कि रेलवे एक ऐसी चीज़ है जो आज भी काफ़ी हद तक अलग से रेगुलेट होती है एंड आईएएस ऑफिसर्स का कोई भी दखल अंदाजी नहीं होती रेलवे के काम में। तो उस हिसाब से कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये डिपार्टमेंट है उस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के Articulate चैनल की हैं वो मिलती रहें। साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा Unacademy प्लस के बारे में, जिसके अंदर आप एक ही सब्सक्रिप्शन से बहुत सारे courses की वीडियोस, लेक्चर्स जो हैं वो देख सकते हो और आप अपनी तैयारी घर बैठे-बैठे कर सकते हो। इसके अंदर हमारे पास कई सारे प्लान्स हैं। वन मंथ का प्लान है, थ्री मंथ्स का प्लान है, सिक्स मंथ्स का प्लान है, एक साल का और दो साल के भी प्लान्स हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको दो साल के प्लान में होता है क्योंकि इसके अंदर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक ऑफ मिल जाता है एंड आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो आपका टोटल अमाउंट दो साल का बनता है फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, जो किसी भी ऑफलाइन कोचिंग से बहुत ज़्यादा कम है एंड आपको काफ़ी अच्छे वीडियोज़ इसमें देखने को मिलते हैं। प्लस इसके बहुत सारे और भी फ़ायदे हैं जो हम लेक्चर के एंड में डिस्कस करेंगे। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। तो पहली बात तो ये है कि IRTS यानी कि Indian Railway Traffic Services, ये ग्रुप ए पोस्ट है, यानी कि क्लास वन पोस्ट है ये, और ये सेंट्रल सिविल सर्विसेज में आता है, तो ये ऑल इंडिया सर्विस नहीं है। आप डायरेक्टली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एम्प्लॉय होते हो, सेंटर की सर्विस में होते हो और आपकी बदली कहीं पे भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर सकती है। IRTS जो है ये प्रेजेंट फॉर्म में 1967 से हमारे पास चल रही है, उससे पहले इसके अलग अलग हिसाब होते थे। एंड अगर हम रूट्स की बात करें तो अगेन इसकी रूट्स भी ब्रिटिश इंडिया में पाए जाते हैं। इसका जो मेन फंक्शन है वो है administrative control of the ministry of railways and government depart government of India. So जो भी आपका टोटल काम है IRTS को एडमिनिस्ट्रेटिव काम है, और ये काम किसके अंदर करती है? ऑफकोर्स रेलवेज है तो ministry of railways government of India के अंदर करेगी, लेकिन इसका जो मेन फंक्शन है वो फंक्शनिंग एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शनिंग है, क्योंकि रेलवेज के अंदर आईएएस ऑफिसर्स नहीं होते, तो सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेटिव काम जो है वो IRTS ऑफिसर्स करते होते हैं।
The officers of this service are responsible for administrating railway transport in the country. तो एडमिनिस्टर का जो भी काम है, एडमिनिस्ट्रेशन का जो भी काम है, वो सारा आपके थ्रू किया जाता है। इसके अंदर कई सारे टाइप्स आ जाते हैं। अगेन आप यूपीएससी का जब एग्ज़ाम देते हो तो आपको इन सभी में से कोई भी सर्विसेज जो हैं वो मिल सकती हैं। तो ब्रॉडली IRTS होती है और उसके बाद आपकी अकाउंट सर्विस होती है रेलवेज़ की, पर्सनल सर्विस होती है और एक पुलिस सर्विस या प्रोटेक्शन सर्विस होती है। तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स भी होती है। तो ये तीन आपके पास और होते हैं जो यूपीएससी से होती है। ये बाकी सारी की सारी जो पांच ऊपर वाली हैं ये अदर मेथड से रिक्रूटमेंट होती है। लेकिन सभी में सबसे ज़्यादा पावरफुल की अगर हम बात करें तो वो IRTS होता है। तो आप इसको IAS के इक्विवेलेंट लगा सकते हो, लेकिन सिर्फ रेलवेज़ में। एंड जो रेलवे प्रोटेक्शन या पुलिस फोर्स हो गई वो आपकी IAPS के बराबर होगी, लेकिन सिर्फ अगेन रेलवेज़ में। तो बाकी जो सर्विसेज हैं दे आर ऑल ओके, अपनी अपनी जगह पे सभी सर्विसेज ठीक है। स्पेशली जिसके पास कोई सर्विस नहीं है उसके लिए तो सारी सर्विसेज ठीक हैं। बट यस, अगर आपके पास प्रेफरेंस हो, अगर आपके पास चॉइस हो तो IRTS इनमें से बेस्ट सर्विस मानी जाती है। IRTS जो होता है इनका काम कोऑर्डिनेशन हो, करना होता है। जो भी टेक्निकल डिपार्टमेंट्स हैं इंडियन रेलवेज़ के, तो जितने भी लोग हैं उनसे आपको जो है कोऑर्डिनेशन करना, उन सभी चीज़ों को मैनेज करना और एडमिनिस्टर करना, ये सब आपका काम होता है। और साथ ही जो पब्लिक डीलिंग का काम है वो भी इंडियन रेलवेज़ का ही करते हैं। तो रिक्रूटमेंट की बात करें तो अगेन यहाँ पे आपका फिफ्टी फिफ्टी का रूल होता है। तो फिफ्टी परसेंट तो आप डायरेक्टली आ जाओगे, यूपीएससी अगर क्रैक कर देते हो तो आप डायरेक्टली ग्रुप ए पोस्ट पे आ जाते हो, जो कि एंट्री लेवल पे बेस्ट पोस्ट होती है। अदरवाइज अगर आप ऑलरेडी ग्रुप बी यानी कि क्लास टू पोस्ट पे काम कर रहे हो रेलवेज़ की, तो आपकी प्रमोशन भी यहाँ पे हो सकती है। तो अगेन प्रमोशन में वही मिनिमम आप लगा के चलो आठ साल और मैक्सिमम जो है पंद्रह बीस साल का भी समय लग सकता है। आफ्टर सिलेक्शन आपकी जो ट्रेनिंग है वो लबासना में होती है बाकी ऑफिसर्स के साथ ही। उसके बाद स्पेशलाइज ट्रेनिंग के लिए आपको आगे भेजा जाता है। फाउंडेशन कोर्स सबका सेम होता है। एंड इसके अंदर एक और बात है कि सिलेक्शन ग्रेड यानी कि जो लेवल थर्टीन है उसकी पोस्ट बहुत कम होती हैं, तो इसीलिए जो आपका काम है, जो आपकी मेजॉरिटी लाइफ है वो एग्जीक्यूटिव की लाइफ रहती है, यानी कि जो फील्ड में काम करते हो, डिस्ट्रिक्ट के अंदर काम कर रहे हो या किसी और एरिया के अंदर काम कर रहे हो, तो आपको मेनली जो काम करना होता है वो फील्ड लेवल पे काम करना होता है। जैसे कि एक आईएएस डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की, की पोस्ट पे करे या फिर एसपी की पोस्ट पे करे। लेकिन अगेन इसके अंदर आप ये देखिए कि भले ही ये आपके डिविजनल कमिश्नर्स या आपके जो भी स्पेशल सेक्रेटरीज हैं उनसे जूनियर पोस्ट होती है, लेकिन यहाँ पे पावर बहुत ज़्यादा होती है आईएएस ऑफिसर्स को जब वो डीसी होते हैं, और आपकी वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है। तो सिमिलरली क्योंकि आप फील्ड में ही काम करते हो तो आपकी वैल्यू यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। प्लस आपको जो पॉलिसी मेकिंग वगैरह है, इम्प्लीमेंटेशन है, उसमें काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस मिल जाता है। क्योंकि हम देखते हैं कि आईएएस ऑफिसर को कहा जाता है कि आपकी जो बेस्ट फेज ऑफ लाइफ होता है वो आपका डीसी का फेज होता है जब आप डीसी होते हैं, लेकिन उसमें maximum to maximum five years कोई बंदा रहता है, उससे ज़्यादा नहीं सरकार रहती है, उसके बाद चेंज करते रहते हैं।
तो लेकिन यहाँ पे आपके पास मौका होता है मैक्सिमम टाइम आप फील्ड में रहें और पावरफुल पोस्ट पे रहें, तो इससे क्या होता है आपकी एक्सपीरियंस बहुत बढ़ जाता है, आपकी पॉलिसी मेकिंग बहुत अच्छी हो जाती है, प्लस आपकी पूछ वगैरह भी अच्छी होती है, फैसिलिटीज़ आपको बहुत मिलती हैं, आप एचओडी होते हो, हेड ऑफ डिपार्टमेंट होते हो, तो उस तरह से आपका जो वर्चस्व है वो काफ़ी अच्छा बना रहता है। प्लस कोई और कंपैरेटिव पोस्ट नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे आईएएस ऑफिसर तो कोई है नहीं कि जिसके नीचे आपको काम करना है, तो ultimately you are the all in one boss. अगर हम सैलरीज वगैरह की बात करें तो अगेन सैलरीज वगैरह भी इनकी बहुत अच्छी हैं और at par with IAS officers हैं। तो हम अगर इनके पोस्टिंग्स भी देखें तो पोस्टिंग्स में आप देख सकते हो आप एडिशनल डायरेक्ट असिस्टेंट डायरेक्टर से स्टार्ट करते हो एंड उसके बाद आप डायरेक्टर बन जाते हैं, उसके बाद आप एडिशनल मेंबर बन जाते हो जब आपको एच ए जी मिल जाता है, और एपिक स्केल पे आप मेंबर ट्रैफिक या चेयरमैन रेलवे बोर्ड भी बन सकते हो। तो काफ़ी सारा आपके पास स्कोप होता है रेलवे बोर्ड के अंदर। इसके अलावा आप अगर जोन में ट्रांसफ़र हुए हो तो जोन के अंदर भी आपके लिए पोस्ट होती हैं और डिवीजन के अंदर भी पोस्ट होती हैं। तो आपके पास मल्टीपल जगह पे डाइवर्सिफिकेशन का भी ऑप्शन होता है, जैसे आईएएस में होता है, तो आप मल्टीपल जगहों पे रह सकते हो, मल्टीपल तरह के काम कर सकते हो। तो ओवरऑल एक बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री एक्सपीरियंस आपको लाइफ में मिलता है। तो वही अगेन अगर हम बात करें स्टार्टिंग की, तो आप जूनियर टाइम स्केल से स्टार्ट करते हो फिफ्टी फोर हंड्रेड के ग्रेड पे पे, तो समथिंग अबाउट सेवेंटी थाउजेंड आपकी जो ग्रॉस सैलरी है वो बनती है। उसके बाद कुछ सालों बाद आप सीनियर टाइम स्केल लेवल इलेवन में आ जाते हैं, आपका ग्रेड पे सिक्सटी सिक्स हंड्रेड हो जाता है और सैलरीज इंक्रीज हो जाती हैं। फिर लेवल ट्वेल्व पे आप आ जाते हो नेक्स्ट कुछ सालों बाद, जब आपका अगेन जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो बढ़ जाता है, आपका ग्रेड पे सेवेंटी सिक्स हंड्रेड हो जाता है एंड ओवरऑल सैलरीज भी आपकी क्रॉस कर जाती है, एक लाख दस हज़ार बीस हज़ार क्रॉस कर जाती है। फिर आप सीनियर ऑफिसर बन जाते हैं ग्रेड थर्टीन आने के बाद, तो आप बन जाते हैं पे बैंड फोर ऑफिसर। एंड इसके अंदर अभी हमने देखा था कि सीट्स बहुत कम है, डिवीजन लेवल की कोई ऐसा सीट्स नहीं होती, तो इसलिए काम आपका वही रहता है, मेनली आप जो काम ऑलरेडी कर रहे हो वही आप काम करते रहते हो, लेकिन आपकी सैलरीज में काफ़ी अच्छा जंप लग जाता है और आपकी बेसिक पे जो है one lakh eighteen thousand something हो जाती है। तो उसके ऊपर अलाउंसेज वगैरह मिला के आप डेढ़ लाख आराम से कमा रहे होते हो, प्लस जो पर्क्स हैं आपको गाड़ी, बंगला, नौकर, वो सब तो आपको मिल ही रहा है। उसके बाद आप लेवल फोर्टीन पे एचओडी बन जाते हैं, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड मिल जाता है सीनियर, और डिवीजन पे आपकी ये मैक्सिमम पोस्ट होती है। उसके बाद आप एचएजी में आ जाते हैं, हायर एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड, जिसके अंदर अगेन आपकी तनख्वाह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आपकी बेसिक सैलरी ही one lakh eighty two thousand हो जाती है, तो प्लस अलाउंसेस करके दो लाख अबव आप चले जाते हो। एंड उस टाइम पे आपकी जो प्रोमिनेंट पोस्ट होती है वो adviser to the railway board होती है। इसके बाद अगेन आपका कुछ सालों बाद जंप लगता है, then you are H A G plus, यानी कि हायर एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड के अंदर ही आपको अपग्रेडेशन मिल जाता है, तो आपकी सैलरीज के अंदर बीस पच्चीस हज़ार और बढ़ जाते हैं एंड आप एडिशनल मेंबर बन जाते हो। उसके बाद you reach the apex scale, जो कि चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बराबर होता है आईएएस में। तो सेम स्केल्स आप देख रहे हो कि चल रहे हैं जो कि आईएएस ऑफिसर्स के चलते हैं। तो जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो सिमिलर है, लेकिन ऑफकोर्स प्रमोशंस का सिस्टम थोड़ा अलग होता है, क्योंकि आईएएस में हमने देखा था टाइम बाउंड प्रमोशन है कि अगर आपके चार साल हो गए ओके प्रमोशन, पाँच साल हो गए प्रमोशन, सात साल हो गए प्रमोशन। यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो अगेन यहाँ पे आपको एसीपी वगैरह सब कुछ मिलेगा, लेकिन उतना स्मूथ नहीं होता जितना आईएएस का होता है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि अगर कोई आईएएस सेलेक्ट हो जाता है तो उसकी मैक्सिमम प्रमोशंस होती हैं। जितना आप लोअर सर्विस में चले जाओगे या स्टेट सर्विस में चले जाओगे, आपकी प्रमोशंस उतनी कम हो जाती हैं। तो यहाँ पे अगेन आपकी जो बेसिक सैलरी है वो दो लाख पच्चीस हज़ार हो जाती है और प्लस आपको अलाउंसेज वगैरह मिला के ढाई लाख अबव आपकी सैलरी चली जाती है और बाकी चीज़ें तो हैं ही हैं। तो ओवरऑल आप समझ लगा के चलो कि आपका महीने का सरकार का जो खर्चा आपके ऊपर हो रहा है वो पाँच लाख कम से कम हो रहा है, क्योंकि आपका मकान है, नौकर है, गाड़ी है एंड ऑल, तो बहुत सारी पर्क्स भी आपको मिलती हैं। और इस टाइम आप बहुत प्रोमिनेंट पोस्ट पे होते हो जो कि मेंबर ट्रैफिक होता है या चेयरमैन रेलवे बोर्ड होता है। So with this we have come to the end of the lecture. IRTS और IAS का हमने कंपैरिजन देखा। तो अल्टीमेटली कंक्लूजन की बात करें तो येस, अगर आप रेलवे में इंटरेस्टेड हैं या आपका कोई भी रेलवे में आ, कोई रिलेशन रहा है या कुछ भी है, तो रेलवे की सर्विस आपके लिए IAS के बराबर ही है फॉर the railways. तो आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो आपको ज़रूर ये बहुत अच्छी सर्विस लगेगी। तो आप अपना जब भी डैफ भरो तो इसको आप हायर प्रायोरिटी भी रख सकते हो। लेकिन अगर आप ओवरऑल बात करते हैं तो IAS is still the winner, IAS best service है। तो चलिए अब आखिर में देख लेते हैं कि हम आपको बार बार कहते हैं आपको Unacademy प्लस ज्वाइन करना चाहिए, तो क्यों ज्वाइन करना चाहिए, क्या रीजंस हैं जिसके लिए हम आपको कहते हैं कि Unacademy प्लस किसी ऑफलाइन कोचिंग से बेटर है। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं, एंड IAS की भी तैयारी कर रहे हैं। अब IAS के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज़ नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है।
एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7। तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.